हमारे एक वैजी है हों बहुत प्रयों करते हैं यवक्षार यदि बोड़ी में टॉक्सिंस बढ़े वें तो यवक्षार देने से एकदम से वो टॉक्सिंस भार निकल जाते हैं तो भी दूर हो जाता है पेन खर कुचला कुचले की ओशदियम बनाते हैं विशतिंदुक वटी अकेला कुचला तो देते हैं नहीं विशतिंदुक वटी एक तो दर्दों में लगबग लगबग दर्द दूर हो जाते हैं विशतिंदुक वटी से विशतिंदुक वटी अब इसके उपर आगे हम रिसर्च करें कि विश्यतिन दुखवटी E.S.R. पर यूरिक एसेट पर आरे फेक्टर पर E.S.O. पर जिन कारणों से दर्द होता है उन कारणों में से किस के उपर सबसे ज़्यादा काम करता है लेकिन इतना जरूर है कि कुछला जो है एक तो कमजोरी को दूर करता है इसलिए जितने भी आरिवेद में ताकत की उशदियों के नाम पर जो शक्ति वर्धक उशदियों के नाम पर कुछले को बहुत परसस्त माना गया है और कितनी मात्रा में ऐसे ही जहे मूं की डाल से भी कम इतना कुछला का प्रियों किया जाता है तो शक्ति के रूप में उशदिय के तोर पर तो इसका कुछले का छिलका उतारा जाता है उसके अंदर एक जीव बीसी होती उसको निकाला जाता है हम करते हैं सोधन गोमत्र में इसको भिगोया जाता है पहले शोधन किया जाता है कुछले का शोधन करते हैं जो ये ये जो हम बाकुची चोन कप्रियों करते हैं तो बाकुची को भी पहले गोमत्र में भीगोते हैं बदर बदल के आज भीगोई फिर गोमत्र चेंज करते हैं फिर कम से कम तीन बार तो उसको गोमुत्र में भीखोते हैं तब जाकर के फिर वो श्वित्र के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है तो सबसे अच्छा पेन के लिए है कुछला तो कुछला और भी दो तिन फायदे करता है एक तो जिनको बार-बार पेशाब होता है जैसे ये जो जिनका प्रोस्टेट बढ़ जाता है उनको चंदरप्रभा वटी और विश्यतिंदुक वटी ये दोनों दे दो चंदरप्रभा विश्यतिंदुक और गोक्षरादी गूगल ये तेनों उसदी देने पर प्रोस्टेट ठीक हो जाता है तो ये आपको न ये चीजे अनुभव से आती हैं और कपाल भात ही प्रणायम करा दो तो बढ़ा हुआ प्रोस्टेट भी प्रोस्टेट का आकार होता है करीब 20 ग्राम का और वो हो जाता है लोगों का 60, 120 ग्राम तर अब लोकी का जूस्ट फिला दिया हमने ये प्रियो किया है लोकी का जूस्ट फिलाया ने तो P.S.E. बढ़ जाता है और वो P.S.E. बढ़ा और 10 से उपर गया 20 तक पहुँच जाता है 30 तक पहुच जाता है लोगों का फिर कैंसर हो जाता है प्रोस्टेट कैंसर P.S.E. लेवल नहीं बढ़ना चाहिए मातों बहनों को यूट्रेस का कैंसर परसों को प्रोस्टेट का कैंसर और से बचने का एक उपाय का पालवाती प्रणा है ये तो कुछला ये पेन के लिए रहा है बहुत अच्छा और कुछला ये मुत्र रोगों के लिए भी बहुत अच्छा है और कुछला ये धातू रोगों के लिए भी बहुत अच्छा है खेर अब आपको मैं इसलिए ये बातें बता रहा हूँ क्योंकि आपके सामने ऐसे रोगी आएंगे जिनको ये बहुत ज़्यादा समस्या है परेशान है घूम घूम तो मैं कहा रहा था क्योर करने वाली जो बात है मैं क्योर करने वाले आट देस बड़ी बाते बता हूं हम अर्थराइटीस को क्योर कर देते हैं इसका मतलब आरे फेक्टर नॉर्मल आजाता है यूरी कैसे नॉर्मल आजाता है ईसर नॉर्मल आजाता है ईसो नॉर्मल आजाता है और जो उसके लक्षन है वो भी नॉर्मल आजाते है और उसके काण़ से जो सरीर में टेड़ा मेड़ा पनाया था भो भी नौर्मल आजाता है तो लाक्षिनिक तोर पर मनि हैं आब Lab में टेस्ट कराएंगे यस लिया कि तो भी अर्थराइटीस के और हो गया सरीर में में देखेंगे यस लिया हो गया अब आस्त में के और करते हैं इसका मतलब क्या हुआ यह तो मैंने आपको arthritis का बताइ उसमें जव्त नरिल आ गया यह तो arthritis के ऊरून अस्तमा के ऊरूने का मतलब क्या हूँ अस्तमा के ऊरूने का मतलब है उसका lung की capacity बढ़ा देते हैं lung function ठीक कर देते हैं PFT टेस्ट करते हो तो फो नर्मल ही मिलेगा अब उसमें तो यह ही टेस्ट करते हैं उसमें कोई दूसरा थोड़ी होता है वो टी बी आदी तो दूसरी चीज़े होते हैं वैसे आप नॉर्मल टेस्ट करोगे तो फेफड़न नॉर्मल है और उसमें हाँ वो जो है लंग फाय प्रोस्टिस में जो है फेफड़ों के लंग की स्थिती चेंज हो जाती है तो वो भी प्रड़मिस अच्छी हो जाती है तो हम अस्थमा को क्योर करते हैं इसका मतलब लंग की कैपिसिटी बढ़ा देते हैं दूद में हल्दी देते हैं सिलाजी देते हैं और जो उशदियां बताई थी वो सब प्रयोग करते हैं हम अर्थराइटिस को क्योर करते हैं हम अस्थमा को क्योर करते हैं क्योरिंग वाली जो बात हैं हम एसीडीटी को क्योर कर देते हैं हम तो है, स्टमेक, लीवर, इंटेस्टाइन, गाल ब्रेडर, इसके फंक्शन को अच्छा कर देते हैं, तो किसको क्यूर करते हैं, एसी डीटी, एसी डीटी कब क्यूर होगी, जब आपका लीवर का फंक्शन, इंटेस्टाइन का फंक्शन, स्टमेक का फंक्शन, गाल और नर्वस सिस्टम एकदम नॉर्मलाइज होगा, स्ट्रेस आपका दूर होगा, ब्लड प्रेशर बढ़ता है, ब्लड प्रेशर होने के कारण क्या है, ब्लड प्रेशर का एक कारण है किड्नी, किड्नी का फंक्शन अच्छा नहीं होगा तो आपका ब्लड का सर्कुलेशन ग उससे हम kidney का function अच्छा करते हैं, हम heart का function अच्छा करते हैं, thyroid का function अच्छा करते हैं, nervous system को अच्छा करते हैं, stress level को balance करते हैं, तो हम BP को cure कर देते हैं, यह है cure, आफ करते हैं, जिन कारणों से वो रोग हो रहा है, उन कारणों का निवारन करते हैं, इसको कहते हैं, रोग को निर मूल करना उन मूलन करना जिन कारणों से रोग हो रहा था उन कारणों को खतम कर दिया कारण कार्ये सिद्धान से तो सारी सिर्ष्टी चल रही है जब कार्ण होता है तो कार्ये हो गई हो गई जब बीज होता है तो सिब्रिक्श होने की पैदा होना की संभावना बनी रहेगी जब तक ये कारण रहेंगे तब तक तो रोग रहे गई ऐसे हम डाइबिटीज को भी क्यूर कर देते हैं डाइबिटीज के अंदर कैसे क्यूरिंग प्रसेफ बसादा पैदिक्रियाज के जो बीटा सेल्स डीजर्णेट हो गए थे उनको हम कपाल भाट आनो लोम मिलोम करा करकि और रोश Assisi दीदे करके रीजर्णेट कर देते हैं ये है डाइबिटीज का क्यूर होना फिर हम हाइरयड को क्योर कर देते हैं कपालभाती कर आते हैं उजजाई कर आते हैं कपालभाती उजजाई ये ग्रिवासन ये सिंगासन और स्ञड़ा हो जाये तो थोड़ा उष्टपासना दी कर लेए नहों, तो कोई बात नहीं ये एको प्रेशर कपाल भाथी उज़ाई गृवासन सिंगासन और यह एकोप्रेसर यह पांच चीजें हैं यह पांच चीजें करने से थारेट क्यों हो जाता है अर्था T3, T4, TSS का फिलेंस हो जाता है तो थारेट क्यों हो जाता है यह है तो आपको जितने भी योग के विद्यार्थी हैं, उनको भी बोड़ी का, एनाटोमी का, फिजियलोजी का, पूरा जो हमारा शरीर विज्यान है, इसका नौलेज होना चाहिए, योग के विद्यार्थियों को, यदि एनाटोमी का, फिजियलोजी का, मेडिकल साइंस का सामने बोद नहीं होगा तो वो योग के फाइदों को अच्छे तरह से नहीं बता सकते हैं, एक्स्प्लेइन ही नहीं कर सकते हैं अब देखो, हम थाराइड एक तो यह मने बता हैं, इन से ठीक करते हैं अब जैसे को छोटे बच्चे को थाराइड हो गया तो उसको तो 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 त ना किसी ओशदी के अच्छा आस तक आईरिवेद में आप में तो ज्यादा तर तो नए वैद्दी है हमारे दो चार पुराने भी वैद्दी है तो तीस चाली साल पुराने भी है हाँ जी पुराने वैद्दी कभी थायराइडी की दवाई लेने जाता ही नहीं था क्यों? वो कहता था इनके यह थायराइडी में दवाई है अल्ट्रोक्षिन आदी लो और जब तक जी हो तब तक खाओ वैद्दी के पास कोई थायराइडी को ठीक करने की दवाई होती ही नहीं थी इसलिए वैद्दी जी को भी थायराइड होता ता तो तो अल्टोक्षिन ठोकता था वैद्दी को भी थायराइडी की प्रोप्लम हो जाए तो खुद वैद्दी अलो पैथी की दवाई खाता था देखो अब मैं थोड़ा सा थोड़ा आपका माइंट सेट चेंज करता हूँ पतंजली योग पीछ ने क्या किया आईरवेद के क्षेतर में पतंजली योग पीछ ने ये किया पहले आईरवेद में खाली दवाई लेने आते थे वैज जी कब्ज हो गई चोन दे दो पक की बात है कब्ज के लिए एलोपेथी में नहीं जाते थे वैज जी सर्दी जुकाम हो गया सर्दी जुकाम हो जाए तो त्रिकुटा चोन दे देता था कब्ज हो जाए तो वैज जी त्रिफला चोन दे देता था सामन ने बुखार हो जाये तो तो अल्टोक्सिन और परसिटमोली लेता था वो हर आद्वी को ये जैसे त्रिफला, त्रिकुटा, अदी, दो तिन ओशदियां, अरिवेद की सब लोगों को पता है ऐसे परसिटमोल, क्रोसिन, अदी, हर आद्वी को पता है बुखार हो जाये तो वेज़ी के पास आते हैं नहीं थे पुराना बुखार हो जाये, जब किसी दवासे टूटे नहीं और बुखार लंबा चल जाये तो वेज़ी के पास आता था किसी को बहुत जादा अस्तमा हो जाये तो वेज़ी के पास आता था बहुत जादा जोड़ों में दर्द हो तो या बहुत जादा लीवर खराब हो गया हो पेट बहुत जादा खराब हो गया हो ऐसे आठ दस बिमारियों के लिए वेजजी के पास जाते थे तो किस बिमारी के लिए शूगर के लिए वेजजी के पास ना के बराबर जाते थे वही ऐलोपेथी के इंसुलीन, ऐलोपेथी के दवाईयां क्यों? वो तुरंट कंट्रोल होता ही नहीं था कि पहले ही दिन से सूगर कंट्रोल हो जाए वेजजी के पास कोई दवाई नहीं थी पहले ही जिनसे ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो जाए ऐसे वैजी के पास कोई दवाई नहीं थी तो शूगर का पेशेंट ब्लड प्रेशर का पेशेंट वैजी के पास नहीं जाता था हाट का जब एडवांस स्टेज हो तो वैजी के पास जाता है तो वैजी के पास जब तक जाएंगे हो सकता है तब तक तो अपना राम नाम सती हो जाए वैजी के पास गए, वैजी ने दवाई दी और उसके बाद पता नहीं आगे क्या होगा इसके बाद कोई भविशे तो है नहीं इसमें देखता तो है नहीं और डोक्टर के पास जाए तो तुरंट लिटा करके एंजोग्राफिक करा करके और बोलता था या तो एंजोप्लास्टिक करा रहा है तो घर तक भी जाओगे तो कोई भरोसा नहीं हो, कभी भी हार्ट अटेक हो सकता है तो इतना डरा देते हैं, आदमें टेबल से उठता ही नहीं, मुसके वहीं प्राण से निकलने लगते हैं इसलिए वो ओप्रेशन किये बिना 99% लोगों को बाहर छोड़ते ही नहीं हाट का जिसका एंजोग्राफिय हो गया 99% लोगों को वहीं काट देते हैं तो बीच में करीब 20 साल पहली की बात बता रहूं यह 15 साल, 20 साल पहली ऐसी घटना शुरू भी वो जिसका भी एंजोग्राफिय करेर बोले 80%, 90% ब्लोकेज भाग भाग के निकलने लगा बापा के पास जाएंगे बापा के पास जाएंगे बापा के पास जाएंगे तो यह पहली बार हुआ कि बाबा जी कहते हैं लोगी का जूस भी हो, प्रणायम करो, हिरदायम रितलो, अरजुन की चालो, तुम्हारे ब्लोकेज भी ठीक हो जाएंगे तो पहली बार लोगों को एक ओन्फिडेंस आया कि हार्ट की चिकित्सा आईरिवेद में कराने लगे नहीं तो पहले वेज़ी को भी यह दी, वो 80 परसंट, 90 परसंट ब्लोकेज आए तो डोक्टर वही काम कर देता था एंजोग्राफी, एंजोप्लास्टी, बाइपास बस, तो हार्ट के पेशेंट, आईरिवेद के वेज़्डियों के पास नहीं आते थे डियाबिटीज के पेशेंट, ब्लड प्रेशर के पेशेंट, पेरलाइसिस के पेशेंट, पुराने तो आ जाते थे, नहीं नहीं आते थे जब एलोपैथी में धुके दुके खा करके जब ठीक नहीं होते थे, तब वेज़ी के पास जाते थे आज पहली जैसे उसको पेरलासिस होता है वो ऐलोपैथिक में नी जाता है उसको पता है महांको इलाजी नहीं है और ये सची बात है ऐलोपैथिक में पेरलासिस का इलाजी नहीं है और मैं कहता हूँ साथ दिन में हम पेरलासिस ठीक करते हैं वाल सात दिन केंदर और कोई दवाई मत करो, कोई हमारी दवाई लेने की जुर्त ना मेधावटी लो ना चंदर परभावटी लो ना तरुद्शांग गुगल लो ना अश्रशिला ना एकांग वीर रस हम कहते हैं एकांग वीर रस राज रस ये जो मैं बता रहा था ना आप कोशे दिया है प्रवाल मुतियादी के तो लाँ बता दिया थे जो योगेंदर रस है वो हमारे मस्तिस्क और ब्रेन सिस्टम को दोनों को अच्छा करता है और रसराज रस जो है वो नसगत नाडीगत जो वात होता हो उसको ठीक करता है तो केवल सनायूगत वात हो या नाडीगत वात हो तो रसराज रस और वो मस्तिस्क पर भी उसका प्रवाव हो गया हो नस नाडीओं के अलावा नाडीगत और सनायूगत वात के अलावा उसका असरिया दी मस्तिस्क पर भी हो गया है तो योगेंदर रस तो योगेंदर रस, रसराज रस एकांग वीर रस ये सब ओशेदी हम देते हैं जा है किसमें? पड़ाशिसमें और अश्वशिला तो कि ब्लड पेशर भी किसी किसी का बढ़ा हुआ होता है इसलिए ध्यान से देते हैं मैं जितना आवशिक हो अस्वशिला चंदर प्रभावटी त्रोदर्शांग गुगुल दे दिया और खाली पेट उसको मुक्तावटी या मेधावटी भी साथ में दे दी ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है तो कई बार क्या होता है नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है प्रेलासिस होने के पहले भी प्रेलासिस होने के बाद भी किसी किसी का बाद में भी बना रहता है तो उसको मुक्तावटी या में जब में एदावटी भी साथ में देनी पड़ेगी तो मैं कहता हूँ ये इतना जवरतस तलाब है इसका अनुलोम बिलोम प्राहिम करना तो पड़ेगा और खुद ना कर पाए तो उसके रिष्तिदार करवा दें उसके घरवाले करवा दें उसको ऐसे ही पांस सेकिन तक एक बार आफियात रखें पांस सेकिन बाद फिर ऐसे चैनल कर दें ऐसे करवाते रहे नाग बंद कर दोगे तो लेना ही पड़ेगा स्वास जब ले ले तो भी से छड़वा दो पहले तीन सेकिन बाद में देरी देरी पांस सेकिन में हो जाता है पहला ऐसी स्क्योर हो जाता है ये स्वर विज्यान एड़ा पिंगला से सुमना का बहुत गहरा है स्वर विज्यान इसके साथ जड़ा हो है नाड़ी विज्यान तंत्रिका विज्यान नर्वस सिस्टम, आटमेंज सिस्टम, वोलेंटरी सिस्टम, आटनेमिक सिस्टम और इसके साथ जुड़ा हुआ है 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 अनुलोम मिलोम के साथ अब ये क्या है चक्र क्या है और इसके साथ जुड़ा हुआ है सब्सक्राइब अप्रतिक आत्मक जो चित्र भी दिया हुए न यह शक्ती है पूरी अंदर की ऐसे आप ओपरेशन करके ओपरेशन थेटर में देखोगे तो कोई आप कोई चक्र चक्र देखेगा नहीं पर चक्र में पढ़ जाओगे यह शक्ती के केदर है और शक्ती हमेशे अद्रिश्य रहती है अब जैसे आपको बिजली दिखाई देती है आपको या तो ऐलमुनियम का या कोपर का तार होगा अब उसमें से क्या जाती है बिजली आपके क्या बोलते हो बिजली का तार उस बिजली को आगे पहुंचाने के यह medium है, light तो अद्रिश्य रहती है energy और अब तो क्या विज्ञान ने हैं, अब जैसे हम बोलते हैं इस ध्वनी को किस में convert कर लेते हैं energy में फिर energy को वापस किस में convert कर देते हैं ध्वनी में यही तो ध्वनी विज्ञान है ये जो आवाज सुनते हैं इसको एनरजी में कनवर्ट कर लेते हैं लाइट में और इसको फिर किसमें कनवर्ट कर लेते हैं वाफस धनी में ऐसे खेर तो आपको मैं बात कर रहा था हमने नया क्या किया हमने नया ये किया कि पहले कोई भी ब्लड प्रेशर का, शूगर का, थाराइड का, हार्ट का पीसिंट ऐरवِद में नहीं आता था और बड़ी बात, हैपटैटिस का पीसिंट ऐरविद में नहीं आता था और जिनको असाद्देरो ऐरविद में भी, देखो ऐक बात और कहता हूँ अब ये मैं अपने बड़ाई के तोर पर नहीं कह रहा हूँ आईरवेद में भी हमने आईरवेद के एक तरह से फिलसफी को चेंज कर दिया आईरवेद में तीन तरह के रोग कहे जाते हैं साध्य, कश्ट असाध्य, असाध्य असाध्य सब्द हमने अपने के गरंतों में आपने पढ़ा है कि ये अस्थमा असाध्य है ऐसा अर्थ्राइटिस असाध्य है ऐसा फिर ये चमड़ी का रोग असाध्य है असाध्य चानवर रोग असाध्य का अन्दमन रोग है उनको आप ठीक ही नहीं कर सकते है तो एलोपैति वाली बात हो गई तो फिर आप कहेंगे कि आप रिशियों से भी बड़े हो गई चर्क सुश्रत से भी बड़े हो गई भई बड़े तो हो गई लेकिन ये कोई बहुत बड़ी गरिमा की बात नहीं कि हमारे माबाप जहां पहुंचे हम उसे आगे ना पहुंचपाएं हमारे पुर्वज रिशिमुनी हमारे माबाप की तरह है लेकिन हमारे माबाप जहां पहुंचे उसे आगे उस विज्ञान को ले करके जाना है तो रिशिमुनी उसे बड़े नहीं है भई हम लेकिन दूर्ष्टीम्नियों ने भाड़ा किया हमें आधार दिया हमें इस हीजी को आगज बड़ा है हमने हैपटाइory हैका अगर आगे आपको उसार बताएंगे हमने जो है SLE-MS Ottoman disease को क्यूर किया है चो पूरी दुनिया में जिन रोगों को बोल जाता है जैसे ये Rometean Arthritis, Hepatitis, Kolitis, Lung Fibrosis, Scleroderma SLE-MS इन बिमारियों को असाध्य माना जाता है इनको अमने क्यूर किया है Catrack, Glucoma असाध्य रोग माना जाता है Catrack को तुसरों ऑपरेशन कर देते हैं तो आज कल ठीक करने भी लग गए हमने Glucoma को ठीक किया आँख में दवाई डाली और आमल के रिसाइन सबता मरतलों मुक्ता शुक्तिबस्त मोती पिष्टी पहली बार जब हमने कहा था कि Glucoma क्योर होता है तो सोर मच गया था अब तो लाखों का ठीक कर दे हमने Glucoma क्योर हो जाता है काला मोतिया अब पहले वैज जी को भी काला मोतिया हो जाए तो वैज जी को ही नहीं पता था इलाज कैसे करना है यह ऐसी सैक्णू चीजी है जो हमने नई की ऐसे नहीं हो गया आईरवेद की प्रतिष्टाए अब आप लोगों को सब करा करा है मिल गया है तो आप लग रहा है तो आईरवेद की तो ऐसी महीमा थी बै प्राचिन काल में थी मद्धे काल में भी थी आधुनी काल में लगवक समापत हो गई थी और अभी तो ये एक चरण हुआ है हमारा, अब तो हम एक एक बिमारी के उपर क्लिनिकल कंट्रोल ट्रायल कर रहे हैं, एनेमल ट्रायल से लेकर के, ये टी बी से लेकर के, और कैंसर, कैंसर के लिए तो आईरवेज में कोई आता ही नहीं था, पहली बार हमने बड़ा और बबाय से भी अरदवार में, तीर्फ में जाके मरेंगे, तो उनके भी गरवाले उनको ले आते थे, ऐसे हमने बेन ट्यूमर, बेन एकांसर, ब्लेड कैंसर, ब्रेस्ट यूट्रेसॉवरी का चैंसर, ऐसे कैंसर के रोगियों को भी अच्छा किया, उनके पूरे रिकोर् report हमारे पास ये बड़ी बात है बाकित तो छोड़ो दो हुआ सो हुआ ऐसे kidney के patient kidney failure liver failure ये patient अच्छे किये ये ऐसे नहीं हो गया काम आप क्या कर रहे है अब हम चूहूं को cancer करेंगे चूहूं को hepatitis करेंगे चूहे खरगोस पालने के लिए हमने बहुत जबरदस्त यान लैब बना दी ये तो बीच में आपने लेगे पतंजिशास इंसिट्यूट ये इसी के लिए बनाए अब ये कारिकरम इस साल इसमें थोड़ा पाप अभी लगेगा और पुन्ने ज़्यादा लगेगा पाप इसलिए लगेगा कि जानवरों को कष्ट देंगे हम अब ज़्यादा जानवरों को तो दे नहीं सकती चूहे खरगोसों पर अभी तक अनुमती है तो चूहों को कैंसर करेंगे चूहों को हैपिटाइटिस करेंगे हम और हैपिटाइटिस का जो हमने उपचार ढूंडा है प्रानायम से तो ठीक होते ही ये चीजे कपाल बाती करो और जो है सरकल्प को आथ लो हैपिटाइटिस करेंगे हम चूहों को हैपिटाइटिस और इनको कैंसर करेंगे चूहों को इनको कोलेस्टोल बढ़ाएंगे इनको हार्ट अटेक भी करेंगे चूहे खरगोसों को इनको हार्ट की बिमारी करेंगे इनका blood pressure बढ़ाएंगे चुहूं का चुहूं को sugar की बिमारी करेंगे चुहूं को हम thyroid की बिमारी करेंगे चुहूं को arthritis करेंगे चुहूं को cancer करेंगे hepatitis करेंगे चुहूं को sorosis करेंगे खुजली करवाएंगे उनको और ये सारी बिमारियां चंहों को करा के और फिर उनको आर्रवेड के डबे करेंगे पहले चंहों को ठीक करेंगे फिर उसकी डो जा दी ओपर नीचे जो भी होगी अभी हो सकता है जितनी डबाई आपको हम बता रहें इसमें से कुछ बढ़ जाएं, कुछ घट जाएं तो अभी एक दूसरा चरण चलेगा भी और दो, चार, पांच साल ये काम चलेगा पांच-दस सालों में देश ये नहीं पूरी दुनिया अरिवेद के शण में आ रही है इसको कहते हैं क्लिनिकल कंट्रोल ट्राइल अइनेमल ट्राइल से लेकर के यूमन ट्राइल तक इसको बोलते हैं ऐवीडेंस बेज़्ड मेडिशन तो हम थोड़ी दिनों में ऐवीडेंस बेज्ड मेडिशन के तोब पर भी आरिवेद को प्रतिषठापित कर देंगे अब चलो, अब चुहूं को मोटा करेंगे, फिर उनका वजन घटाएंगे, चुहे बहुत अच्छे से खाते पत्ते, उनको अश्वगंधा के पत्ते खिलाएंगे, और जब वो चुहा दो किलो का और आधा किलो का रह जाएगे, तब हम कहेंगे देखो ये मामला प्ट हो गया सची बात बता रहा हूँ आपको, अब ये अश्वगंधा के पत्ते सुबह दो पर शाम तीन तीन पत्ते खिला दो, सुबह तीन पत्ते दो पर को तीन पत्ते, शाम को तीन पत्ते, और उसको अनाज कोई मत खिलाओ, क्या खिलाओ, शाक, सबजियां, फल, खाने की कोई सारी दुनिया उस्सी को खाने मिले घाय रहा है वहाएं काने के लिए और भी चीज़े हैं बावडे किसी भी गिवों और चावल बंद कर दो ना बोले ये बंद कर दिया तो जियूंगा कैसे जैसे खाने के लिए धर्टी पर दो ही चीज़े हूँ मैं तो कहता हूँ ये इस धर्टी को बहुत सुन्दर बनाना चाहते हो तो मानसारी तो होना ये नहीं शाह का हर में अलग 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 चीज़े खाएं कभी गियों हो, कभी जोग, कभी शावल, कभी बाजरा, कभी मौं, कभी रागी, कभी ये, कभी अलग अलग चीज़ें खाओ मिला जुला खाओ और मिल जुल के रहो जो मिला जुला खाते हैं उनको किसी भी कैलसियम की रुटियन की, माइक्रीन रुटियन की विटामिन की, आईरेन की, प्रोटियन की कोई कमी नहीं होती मिला जुला खाओ और मिल जुल के रहो ये पहले करते थे अभी मल्टी ग्रेन आटा मल्टी ग्रेन अभी ब्रेड मल्टी ग्रेन अब बर्गर मल्टी ग्रेन पीजा अब वो भी मल्टी ग्रेन चल पड़ा है नहीं तो पहले पहले एक ही इधर ज़ादा तर पूरी दुनिया में योरोप में भी देखा मैंने पूर पश्य मुतर दक्षिन पूरे हिंदुस्तान में भी देखा ज़ादा तर लोग क्या काते थे या तो चावल, राइस नहीं तो ब्रेट हम हिंदुस्तानी चपाती और उधर योरोप वाले और अमरीका वाले, ब्रेटेन वाले ब्रेट, वो ब्रेट बनाते थे इसमें इस्ट डाल करके, इस्ट डाल करके भूल जाता हो रोटी की जगे ब्रेट, और इधर रोटी और बाकी चावल, ये खाते थे लोग